नमस्कार बच्चों, इस वीडियो में मैं हिंदी साहित्य के प्रथम प्रश्न पत्र को विद एक्सप्लेनेशन आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। याद रखिए, ये जो प्रश्न पत्र मैं आपके सामने स्पष्ट कर रही हूँ, इसमें से अधिकांश प्रश्न आपको अपनी यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशन, मेन एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। यदि आपने इस प्रश्न पत्र को अच्छी तरीके से समझ लिया और याद कर लिया और इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं उनकी तैयारी कर ली, तो मेरी गारंटी है कि आप अपनी परीक्षा में अच्छे नहीं बहुत अच्छे अंकों से पास होंगे। तो ध्यान दीजिए, एक एक प्रश्न का एक्सप्लेनेशन मैं करती जाऊंगी। फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। पहला प्रश्न आपका आता है, निम्नलिखित अवतरणों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। देखो, प्रश्न में लिख रहा है सप्रसंग, पर आप मेरे व्याख्या वाली प्लेलिस्ट पर जाइए और देखिए कि मैंने आपको व्याख्या करने का क्या तरीका बताया है। मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आप संकेत सूत्र लिखेंगे, उसके बाद आप उसका संदर्भ लिखेंगे, फिर प्रसंग लिखेंगे, फिर उसकी विश्लेषण लिखेंगे और then उसका काव्यगत विशेषताएं लिखेंगे। तो इसमें जो संकेत सूत्र है, पंथी एक संदेश रो, पंथी पहला शब्द और राज शब्द है उगई आई, ये आपका संकेत सूत्र हो गया। आप इसका संदर्भ में बताएंगे कि उपयुक्त पद्यावतरण ढोला मारूरा दुहा के मरवणी संदेश प्रसंग से लिया गया है। इसके रचयिता जैन कवि कुशलाभ और कवि कल्लोल माने जाते हैं। मतलब डिसाइडेड नहीं है कि इनके कवि कौन है, पर ऐसा अंदाज लगाया जाता है कि जैन कवि कुशलाभ और कवि कल्लोल ने ये ढोला मारू के दुआ लिखे थे। इसमें मरवणी की विरह वेदना की अभिव्यक्ति हमें मिलती है। वो एक संदेशवाहक है डाड़ी, उसके माध्यम से अपने पति ढोला को संदेश भेज रही है कि वो तुरंत आकर मरवणी से आकर मिलें। ठीक है, इस तरीके से आपको प्रसंग और संदर्भ लिखना, फिर उसकी पूरी व्याख्या लिख देनी है और काव्यगत विशेषता। इन सब बातों के लिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आदिकाल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहां आपको ढोला मारू के सारे दोहों का भावार्थ व्याख्या बहुत अच्छी तरीके से मिलेगी। ठीक, दूसरा है आपका अथवा में पुरते निकसी रघुवीर वधु धर धीर दये मग में डग दे। तो आप क्या करना है, इसमें देखना है आपको, ये आपका तुलसीदास द्वारा रचित उनकी जो पुस्तक है कवितावली, कवितावली के अयोध्या कांड में से लिया गया है और अयोध्या कांड का भी वन गमन प्रसंग में से ये पंक्तियां, ये काव्यखंड लिया गया है। इसके जो लेखक है वो लोकनायक तुलसीदास माने जाते हैं और इसकी भाषा ब्रज भाषा है। मैं आपको फिर कह रही हूँ, आपको व्याख्या बहुत अच्छी तरीके से सीखनी है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट व्याख्या में जाइए, वहां आपको व्याख्या के कई वीडियो मिलेंगे जिसमें मैंने आपको व्याख्या लिखने का तरीका बता रखा है। दूसरा, यदि आपको इसका भावार्थ, इसका अर्थ और इसकी काव्यगत विशेषताएं देखनी है तो आप भक्ति काल की प्ले लिस्ट में चले जाइए। फर्स्ट ईयर में आपके आदिकाल और भक्तिकाल है, तो आदिकाल के प्रश्नों के उत्तर के लिए आप आदिकाल की प्ले लिस्ट में चले जाइए और भक्तिकाल की प्रश्नों के लिए आप भक्तिकाल की प्ले लिस्ट में चले जाइए। ख दूसरी जो व्याख्या है वो है यह तन जालो मसी करो लिखो राम का नाम। पढ़ते मालूम पड़ रहा है ये कबीर द्वारा लिखा गया दोहा है। तो कबीर द्वारा लिखी गई पुस्तक जो उनकी बीजक पुस्तक है, उस बीजक में साखियां लिखी गई हैं, उस साखी से ये दोहे उद्धृत हैं। और इसमें जो अपना विरह को अंग जो उनका भाग है उसमें से ये दोहे लिए गए हैं और इसमें परमात्मा की विरह वेदना पर प्रकाश डाला गया है। फिर है आपको ऊदो मन ना भये दस बीस, मालूम पड़ रहा है एकदम ऊधो की बात आ गई, यानी कि और भ्रमर गीत है और भ्रमर गीत लिखे हैं सूरदास जी ने। तो आप लिख सकते हैं कि ये सूरदास द्वारा रचित, आप बताइए आप भक्ति काल के कवि वात्सल्य शिरोमणि सूरदास, इस तरीके से आपको इनके जो विशेषण है वो जरूर लिखने चाहिए। तो सूरदास द्वारा रचित जो सूरसार सूरदास सागर पुस्तक है उसमें से उद्धृत है, भ्रमर गीत सार में से लिया गया है, ब्रजभाषा है और इसमें निराकार ब्रह्म की प्रधानता को परिपुष्ट किया गया है। फिर है आपका कुंज भवन से चली भेल है रोकल गिरधारी। पहली लाइन पढ़ते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए यदि आपने पढ़ा है तो, नहीं तो मैं आपको बताती चली जा रही हूँ। ये विद्यापति द्वारा रचित पद है और ये विद्यापति की पदावली जो उनकी पुस्तक है पदावली से उद्धृत है। इसमें राधा कृष्ण के संवाद का और राधा कृष्ण का जो प्रेम है उसके बारे में बताया गया है। फिर है आपका सिंगल दीप कथा अब गायो। सिंगल दीप नाम आते ही आपको याद आ जाना चाहिए मलिक मोहम्मद जायसी। ये मलिक मोहम्मद जायसी भक्तिकाल के कवि हैं। मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया उनका सबसे प्रसिद्ध जो उनका महाकाव्य है वो है, उसका नाम है पद्मावत, जो अवधी भाषा में लिखा गया है और उसके सिंगल दीप वर्णन खंड में से ये उद्धृत है। इसमें सिंहल दीप की विशेषताएं बताई गई हैं। फिर है आपका पग घुंघरू बांध मीरा नाची। समस्या ही नहीं है, नाम ही आ गया मीरा, यानी कि ये जो पद है वो मीरा के द्वारा लिखा गया है और ये मीरा मुक्तावली में से उद्धृत है। इसके अंदर बताया गया है कि मीरा ने अपने राज सुख को त्याग कर और कृष्ण की भक्ति में अपने आप को समर्पित कर दिया था। फिर है आपका कान बहे बस बांसुरी के अब कौन सखी हमको चाहिए। ये रसखान द्वारा रचित सुजान रसखान, उनकी पुस्तक है सुजान रसखान, उससे उद्धृत है। और इसमें गोपियों ने अपनी मुरली के प्रति जो मुरली मतलब उनकी बांसुरी, कृष्ण की बांसुरी के प्रति अपनी जो सौतिया ढहा है उसको प्रकट किया है। तो इस तरीके से मैंने आपको इस प्रश्न पत्र में जो भी व्याख्या के लिए पद आ रहे हैं उन पद्य की कहाँ से लिया गया है, कौन उसके लेखक है और उसकी मुख्य बात क्या है वो बताइए। और डिटेल के लिए मैंने आपसे बता दिया है कि आप आदिकाल और भक्तिकाल वाली प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ इन सारे जो काव्यखंड है उनका भावार्थ, उनकी काव्यगत विशेषताएं दे रखी हैं। अब है प्रश्न। प्रश्न आता है, ढोला मारूरा दूहा काव्य लोक जीवन की सफल अभिव्यक्ति है, स्पष्ट कीजिए। आपको इस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखना है, हमेशा ध्यान रखिए आपके ये निबंधात्मक प्रश्न है। जब आप इन प्रश्नों का उत्तर लिखेंगे तो सबसे पहले आपको भूमिका लिखना अति आवश्यक है। और जब भूमिका लिखेंगे तो आप क्या करेंगे कि ढोला मारूरा दूहा, इसका मैंने आपको पूरा एक वीडियो बना के दिया है, तो आप ढोला मारूरा दूहा की जो कहानी है उसको आप भूमिका के रूप में ले सकते हैं। उसके बाद आपको इसका भाव पक्ष बताना है कि ये लोक जीवन की सफल अभिव्यक्ति है, तो इसमें आप बताएंगे कि इसमें लोक की कौन-कौन सी परंपराएं हैं जिसके बारे में जिक्र किया गया है, लोक व्यवहार किस तरीके से विवाह, विवाह के बाद क्या गौना की प्र, प्र, जो प्रथा है उसके बारे में, प्रेम, वियोग, संयोग, श्रृंगार, ये सारी बातें जो लोक जीवन में समाई हुई हैं उसमें लोग ढोला मारू के दुआ में अभिव्यक्ति की गई है। तो आप इस सबको क्रमबद्ध तरीके से बिंदुबद्ध बता देंगे। दूसरा प्रश्न है आपके, विद्यापति प्रेम और श्रृंगार के अप्रतिम कवि हैं, इस कथन की सोदाहरण विवेचना कीजिए। याद कीजिए मैंने आपको विद्यापति पे एक वीडियो डाला है और उसमें मैंने आपको शीर्षक दिया, दिया है कि विद्यापति भक्त कवि है या श्रृंगार कवि। बस इस वाले प्रश्न का पूरा उत्तर वही है कि विद्यापति प्रेम और श्रृंगार के ही कवि हैं, भक्त कवि कम है और प्रेम और श्रृंगार के कवि ज्यादा है। वहां से आप इसका उत्तर देख सकते हैं। तीसरा प्रश्न है आपके, मीरा के काव्य सौंदर्य की सोदाहरण समीक्षा प्रस्तुत कीजिए। निबंधात्मक प्रश्न है तो पहले हम थोड़ी सी भूमिका लिखेंगे जिसमें हम मीरा का परिचय लिख देंगे, मीरा कहाँ की थी, क्या आ, उस, उसने क्या रचनाएं थी, उसकी क्या विशेषताएं थी, इस तरीके से मीरा के बारे में लिख देंगे, कौन से काल की थी, भक्ति काल की थी, ये सारी बात लिख देंगे। सगुण भक्ति थी, सगुण में भी उसने कृष्णाश्रयी धारा की भक्ति की है, उसकी जो भक्ति है वो माधुर्य भाव की भक्ति है। इस तरीके से अपन ने मीरा का परिचय देते हुए थोड़ी सी भूमिका लिख दी। अब अपन आते हैं काव्य सौंदर्य पे। काव्य सौंदर्य जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब भी आपको किसी चीज का काव्य सौंदर्य लिखना हो तो काव्य सौंदर्य को आप दो भागों में बांट देना। पहला भाग आप करना काव्य सौंदर्य का भावगत विशेषताएं और दूसरा करना आप उसकी कलागत विशेषताएं। भावगत विशेषता में क्या आएगा, उसकी क्या विषय वस्तु है, तो जैसे मीरा की जो भक्ति भावना है उस पर आपको प्रकाश डालना है, मीरा का जो श्रृंगार है, श्रृंगार में उसकी जो मिलन की स्थिति है, श्रृंगार में जो उसकी वियोग की स्थिति है, जो उसकी रहस्यात्मकता है, जो लोक जीवन की परंपराएं उसने डाली हैं, उसमें स्त्री स्वतंत्रता की बात कही है, लोक रूढ़ियों का विरोध किया उसने, लोक रीतियों का विरोध किया है, लोक में जो विश्वास हैं उन विश्वासों की उसमें जिक्र किया गया है, प्रकृति वर्णन भी हमको मिलता है, ये सब उसके भावगत विशेषता में आ जाएंगी। और जब हम इसकी कलागत विशेषता देखेंगे तो हम मीरा की भाषा के बारे में लिख देंगे कि उनकी भाषा ब्रज मिश्रित राजस्थानी भाषा है, उसकी शैली के बारे में लिखेंगे, छंद बताएंगे और अलंकार बताएंगे और उसके काव्य का रूप बताएंगे। और ये सब डिटेल से मैंने आपको वीडियोस में बता रखा है, आप वहां पर कर सकते हैं। यहाँ मैं संक्षिप्त में एक्सप्लेनेशन कर रही हूँ कि आप इस प्रश्न के उत्तर में क्या लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कबीर कवि की अपेक्षा समाज सुधारक अधिक थे, इस कथन की समीक्षा आपको करनी है। तो कबीर कवि थे, नो डाउट कबीर थे, कवि थे, लेकिन भक्ति काल के कवि थे। मतलब थोड़ा सा आप इसमें कबीर की परिचय दीजिए कि कबीर भक्ति काल के निर्गुण धारा के कवि हैं, ज्ञानाश्रय धारा के जो कवि हैं वो, और उन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध किया है या वो निर्गुण ब्रह्म में विश्वास करते हैं। इस तरीके से आप उनका थोड़ा परिचय दीजिए, उनके बारे में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या कहा है, किस तरीके से जो कबीर हैं वो एक तरीके से लोकनायक बन गए, एक समाज के अगुआ बन गए। फिर उनके समाज सुधारक के जो पॉइंट्स हैं उनको अपन अपन पॉइंट्स में ले लेंगे। जैसे समाज सुधार के रूप में अपन जैसे पहला पॉइंट बना लेंगे, उन्होंने जातिवादी का विरोध किया, उन्होंने जो धार्मिक आडंबर थे, जो मतलब रूढ़ियाँ थी उनका विरोध किया, उन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध किया, उन्होंने आचरण की पवित्रता पर जोर दिया, उन्होंने राम के नाम का महत्व बताया, गुरु की महत्ता बताई, एकेश्वरवाद पर विश्वास किया, और वो केवल मतलब दिखावा नहीं बल्कि भाव पर ज़्यादा भरोसा करते थे। इस तरीके से आपको जो कबीर है उनकी समाज सुधार वाली जो जो उन्होंने कविताएं लिखी हैं, समाज सुधार वाले जो उनके दोहे लिखे हैं, उनका उदाहरण देते हुए आपको ये प्रश्न कर देना है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, सूरदास में जितनी सहृदयता और भावुकता है उतनी ही चतुरता और वाग विदग्धता भी है। भ्रमर गीत प्रसंग के आधार पर इस कथन की समीक्षा कीजिए। देखो सीधी सी बात है कि यहाँ पर भी हमको सूरदास की काव्यगत विशेषताएं बतानी है, भ्रमर गीत की काव्यगत विशेषताएं बतानी है, क्योंकि सहृदयता और भावुकता ये चीज आ जाती है उनकी भाव भावगत विशेषता में, और जो उनकी वाग विदग्धता वगैरह आ जाती है ये आ जाती है उनकी कलागत विशेषता में। तो यहाँ पर आप सबसे पहले सूरदास का और भ्रमर गीत का, भ्रमर गीत किसे कहते हैं और सूरदास का संक्षिप्त परिचय दे दीजिए, इससे तो बन गई आपकी भूमिका। और उसके बाद वो आप बताइए कि जो सूरदास जी हैं उन्होंने अपने भ्रमर गीत में निर्गुण जो तत्व है उसी को ही उसकी जीत बताई है, उनका जो सखियां हैं उनका वाक चातुर्य बताया है। आप उदाहरण देके बताइए कि सखियां किस तरीके से उद्धव का मजाक उड़ा रही हैं कि निर्गुण कौन देश को वासी, ऐसा आपको कोई उदाहरण देके बताते रहिए। प्रेम की महत्ता को स्पष्ट किया है इसमें सूरदास जी ने। ये एक गीति काव्य है और इसमें वियोग श्रृंगार सबसे प्रमुख रूप से हमें मिल रहा है। इसमें जो सखियां हैं वो उद्धव पे उपालंब कर रही हैं, उन्हें उल्हाना दे रही हैं और इसमें हास्य व्यंग्य की प्रधानता है। और इसकी भाषा शैली के बारे में बता देंगे कि ब्रज भाषा है और ब्रज भाषा में जो शैली है वो व्यंग्यात्मकता लिए हुए। इस तरीके से इन बातों को लेते हुए आप इस प्रश्न का उत्तर डिटेल से लिख देंगे। फिर आपका प्रश्न आता है, रसखान वास्तव में रस की खान है, संकलित काव्यांशों के आधार पर इस कथन को स्पष्ट कीजिए। बेटा मैंने ये इस प्रश्न को पूरा लिख कर कि आपको कैसे लिखना चाहिए इसका वीडियो आपके लिए बनाया है, आप वहां से ये प्रश्न अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। और अल्टीमेटली मैं आपको बता दूं इसमें भी क्या आएगा, रसखान की काव्यगत विशेषताएं आएंगी। बेटा मैं आपको ये समझाना चाहती हूँ कि यदि आपको हिंदी साहित्य का ये प्रथम प्रश्न पत्र अच्छी तरीके से करना है तो आपके जो कवि कोर्स में है उनकी काव्यगत विशेषताओं को आप लर्न कर जाइए। यदि उनकी काव्यगत विशेषताओं को आप अच्छी तरीके से समझ लेते हैं, उनको, उनके उदाहरणों को आप याद कर लेते हैं, तो किसी भी प्रश्न के उत्तर को लिखने में आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि घुमा फिरा के लिखना आपको काव्यगत विशेषताएं हैं। प्रश्न का जो हेडिंग आ रहा है उस हेडिंग को लेते हुए और आपको उसमें काव्य की विशेषताएं लिखनी है। अब आपका पांचवा प्रश्न है, किन्हीं दो विषयों पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखिए। तो आदिकाल की सामान्य विशेषताएं, जैसा कि हम जानते हैं हिंदी साहित्य का जो सबसे पहला युग है इसको आदिकाल कहा जाता है, इसको वीर गाथा काल के नाम से भी जाना जाता है। मैंने आपको इसका काल गणना बताई हुई है, कौन इसको वीर गाथा काल कहता है, कौन इसको आदिकाल के नाम से पुकारता है, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हुई हैं। आप इसकी विशेषताएं बता दीजिए कि इसमें कौन से रस की प्रधानता है, क्योंकि इसमें वीर रस की प्रधानता है इसलिए इसको वीर गाथा काल कहा जाता है। इसमें इस समय में ज्यादातर रासो काव्य लिखा गया, क्योंकि जो कवि थे वो सब दरबारी कवि थे, किसी न किसी राजा के दरबार में रहते थे। और राज प्रशस्तियां, राजाओं की प्रशस्तियां, उनके द्वारा किए गए जो युद्ध हैं उन युद्धों का बखान, उनकी साहस, उनके पराक्रम का बखान इन काव्यों में हमें ज्यादातर मिलता है। तो दूसरी बात यह है कि जो आदिकाल के जो काव्य हमको मिले हैं उनमें इतिहास और मतलब इतिहास की ऐतिहासिक बातें हैं, लेकिन उनका जो इतिहास है वो काफ़ी संदिग्ध है, काफ़ी अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन हमको इसमें मिलते हैं। यद्यपि राजाओं की युद्धों की बात की गई है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि इसकी एक विशेषता ये बनती है कि इसमें राष्ट्रीय भावना का बिल्कुल अभाव है और जनजीवन के जीव का जीवन कैसा है इस पर कोई प्रकाश डाला नहीं गया है। डिंगल भाषा का प्रयोग किया गया है, छंद और अलंकारों का प्रयोग भी बहुत सुंदरता के साथ मिलता है। ये आदिकाल के सामान्य विशेषताएं जो आपको बतानी है। संत काव्य परंपरा की प्रवृत्तियां बतानी है। संत काव्य तो पहले तो आ जाइए भक्ति काल पर। भक्ति काल की जो में जो संत हैं उन्होंने जो कविताएं लिखी आपको उनके बारे में इसमें बताना है। तो आपको बताना है जो संत हैं वो कैसे हैं, कुछ सगुण धारा के संत हैं, कुछ निर्गुण धारा के संत हैं, कुछ प्रेम मार्गी सूफी संत हैं। तो इन तीनों संतों के बारे में आपको बताना है। आपको जो निर्गुण धारा है उसकी थोड़ी विशेषता बता दीजिए, सगुण की बता दीजिए, सूफी संतों की बता दीजिए, और बता दीजिए कि इन्होंने किस तरीके से जो पाखंड है उसका विरोध किया, मूर्ति पूजा का विरोध किया, जो सगुण वाले हैं उन्होंने अवतारवाद का, का प्रचार किया और उन्होंने समन्वय बात पर जोर दिया कि भाई समाज में समन्वय होना चाहिए, जाति पाति के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। आध्यात्म की भावना इन्होंने बताई है, प्रेम का मार्ग बताया है, गुरु की महत्ता बताई है। ये सब हम इसमें देखते हैं संत काव्य की प्रवृत्तियाँ। तुलसी में तीसरा जो इसकी टिप्पणी है वह तुलसी के काव्य में समन्वय भावना बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपको ये समझना चाहिए। समन्वय भावना का मतलब होता है मिलाना। तुलसी के रामचरितमानस को यदि हम पढ़ें तो पूरे रामचरितमानस में समन्वय ही दिखाई देता है। उन्होंने उत्तर भारत और दक्षिण भारत का समन्वय कराया। राम उत्तर भारत के और रावण दक्षिण भारत का, सुग्रीव दक्षिण भारत का, बाली दक्षिण भारत का, विभीषण दक्षिण भारत का। तो उत्तरी भारत की संस्कृति और दक्षिण भारत की संस्कृति का समन्वय कराया। उन्होंने उच्च जाति और जो निम्न जाति थी उनका समन्वय कराया। आप केवट का प्रसंग देखिए, आप बिल्ली शबरी का प्रसंग देखिए। उन्होंने शैव और वैष्णव का समन्वय कराया। आप देखिए कि जो राम है वो वैष्णव है और जाके रामेश्वरम में वो शिव की पूजा कर रहे हैं, तो वहाँ उन्होंने शैव और जो वैष्णव हैं उन, उनका परिचय कराया। उन्होंने आदिवासी और जो नागरिक सभ्यता है उनका समन्वय कराया। राम नागरिक हैं, नगर के रहने वाले हैं, लेकिन जो सुग्रीव हैं वो सब वहाँ आदिवासी जंगलों में रहने वाली जातियां हैं। तो इस तरीके से इसमें समन्वय की भावना है। आप इसमें ग्रियर्सन का और अच्छे जो विद्वान हैं उन लोगों के कोटेशन भी लिखिए। सगुण और निर्गुण भक्ति धारा में समानता, इस पर भी मैं एक वीडियो बना रही हूँ और आपको भेज रही हूँ कि सगुण धारा निर्गुण धारा में क्या समानताएं हैं और क्या अंतर है। अंतर भी मालूम होनी चाहिए आपको और समानताएं क्या हैं कि दोनों ही भक्ति काल के हैं और दोनों ही भक्ति में विश्वास करते हैं, दोनों प्रेम में विश्वास करते हैं, प्रेम की महत्ता पर विश्वास करते हैं, गुरु की महत्ता में दोनों को विश्वास है, दोनों संत हैं, समाज में सब समन्वय लाना चाहते हैं, पाखंडों का इनका विरोध करते हैं, जाति पाति के आधार पर इन जो आधार हैं उनका विरोध करते हैं। तो इस तरीके से आप इनकी टिप्पणियां लिख सकते हैं। मैंने पूरे प्रश्नों का उत्तर बत-, नहीं बता रही हूँ, लेकिन आपको संकेत दे रही हूँ। हर प्रश्न का पूरा उत्तर आप चैनल पे जाइए, वहां वीडियो पड़े हुए हैं नाम से, आप उन वीडियोस को देखिए, आपको इन प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। Thank you, thank you so much.